कल 24 घंटों में प्रदेश में नौ सौ बयासी संक्रमण के नए प्रकरण सामने आए हैं 982 इस समय एक्टिव इन्फेक्शन के केसेस की कुल संख्या सात हजार चार सौ इक्यावन और जो लोग पूर्णतः उपचारित होकर डिस्चार्ज हो चुके हैं उनकी संख्या है सत्रह हजार पाँच सौ संतानवे। संक्रमित लोगों में से कुल सात सौ उनचास लोगों की मृत्यु हुई है। इस समय आइसोलेशन वार्ड्स में सात हजार चार सौ सड़सठ लोग रखे गए हैं विभिन्न चिकित्सालयों में और मेडिकल कॉलेजेस में, और उनका इलाज किया जा रहा है। फैसिलिटी क्वारंटाइन में इस समय 4509 लोग हैं और उनके सैंपल करवाकर सैंपल की जांच करवाई जा रही है। सैंपल की जांच के पश्चात जैसी भी स्थिति होगी उस हिसाब से उनका इलाज करवाया जाएगा अथवा उनको घर भेजा जाएगा। जो एक नया इनिशिएटिव प्रारंभ हुआ है प्रदेश में covid के लिए कि विभिन्न अस्पतालों में, विभिन्न कार्यालयों में जहां लोगों का आना जाना ज्यादा होता है, वहां पर हम covid हेल्प डेस्क स्थापित कर रहे हैं। covid हेल्प डेस्क पर इंफ्रारेड थर्मामीटर, पल्स ऑक्सीमीटर और सैनिटाइजर उपलब्ध होता है, जिससे जो लोग भी वहां आ रहे हैं उनकी स्क्रीनिंग की जा सके, उनके जो बॉडी का टेम्परेचर है या जो ऑक्सीजन का सैचुरेशन लेवल है उसकी स्क्रीनिंग की जा सके। अगर कोई लक्षण मिले तो तत्काल उनको रेफर किया जा सके कि वो अस्पताल जा सकें या अपनी जांच करवा सकें। बाकी भी जो लक्षण हैं खांसी के या सांस फूलने के, वो भी वहां पर देखे जा सकते हैं। तो इसलिए वो जो covid हेल्प डेस्क बनाया जा रहा है, ये लोगों को स्क्रीन करने का एक बहुत ही सशक्त माध्यम प्रदेश में उभर के आ रहा है।